दोस्तों अगर आपके फ़ोन का इंटरनेट बहुत ही ज़्यादा स्लो चलता है, आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, काफ़ी सारे सेटिंग भी आपने कर ली है, बहुत सारे एप्लीकेशन भी आपने अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लिया, फिर भी आपके फ़ोन का इंटरनेट स्पीड जो है वो बूस्ट नहीं हुआ, तो आज इस वीडियो को दोस्तों आप बिल्कुल भी मिस मत करना। इस वीडियो के अंदर आपके फ़ोन की कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट और हिडन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, जिससे दोस्तों आप अपने फ़ोन के जो इंटरनेट स्पीड है उसे दो गुना तेज़ कर सकते हैं और अपने फ़ोन के इंटरनेट को फाइव जी जैसा यूज़ कर सकते हैं। आपके फ़ोन के अंदर बहुत सारी ऐसे सेटिंग छुपी हुई है जिसके बारे में आपको बिल्कुल भी नहीं पता, और इन सेटिंग को अगर आप अपने फ़ोन के अंदर कर लेते हैं तो आपका जो इंटरनेट है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, यानी कि सुपर फास्ट हो जाएगा। तो अगर आप भी अपने फ़ोन के इंटरनेट की स्पीड को लेकर परेशान हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के इंटरनेट की स्पीड को बूस्ट करना चाहते हैं तो उन सेटिंग्स के बारे में आप ध्यान से देखिए। एक एक सेटिंग आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और इन सेटिंग्स को आपको देखने के बाद अपने फ़ोन में अप्लाई करना है, तभी आप अपने फ़ोन के इंटरनेट की स्पीड को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं। सो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, जैसे आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको SIM card and mobile network करके एक सेटिंग होता है। सो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये देख सकते हैं SIM card and mobile network का जो ऑप्शन है वो आपके सामने खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको दो सिम दिखाई दे देंगे, मतलब आपके फ़ोन में जितने सिम लगे हुए होंगे, अगर आपने दो सिम लगा रखा है तो आपको दो सिम दिखाई देंगे, अगर आप एक सिम लगा के रखे हैं तो आपको एक सिम दिखाई देगा। सो यहाँ पर आप जिस भी फ़ोन जो भी सिम से इंटरनेट यूज़ करते हैं तो आपको उस सिम को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसे सिलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ ऐसे सेटिंग्स है जिसे आपको चेंज करना है या फिर आपको उसे बदलना है। सो यहाँ पर दोस्तों हम सबसे पहले सेटिंग की बार के बारे में बात करते हैं जिससे आप अपने इंटरनेट को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं। सो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो सेटिंग है यहाँ पर आपको प्रीफर प्रीफर एल टी के ऊपर ये सेट रहता है। सो यहाँ पर आपको करना क्या है, इसे प्रीफर फाइव जी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसे सेट कर देंगे तो आपका जो नेटवर्क है वो फाइव जी, अभी फाइव जी तो इंडिया में नहीं आया है, लेकिन आपका जो इंटरनेट है वो फाइव जी की स्पीड से ही चलने लगेगा, मतलब फोर जी से तो काफ़ी बेटर चलने लगेगा। तो ये सेटिंग आपको सबसे पहले करनी है। अब दोस्तों उसके नीचे यहाँ पर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा नेटवर्क, मोबाइल नेटवर्क करके। सो इसे आपको क्लिक करना है और इसे दोस्तों आपको ऑटोमेटिकली जो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क के ऊपर आपको सेट करके रखना है, जिससे दोस्तों अगर आप कहीं भी जाते हैं दूसरे जगह पर तो आपका जो नेटवर्क है वो ऑटोमेटिकली उस जगह के हिसाब से जो है आपके फ़ोन में सेट हो जाएगा। सो इसे आपको यहाँ से ध्यान से ऑन करके रखना है। अगर आपके फ़ोन में ये ऑफ है तो इसे आप ध्यान से ऑन कर दीजिए।
उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट सेटिंग के बारे में बात करते हैं। सो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखता है यूज़ वोल्टी, सो इसे भी आपको ऑन करके रखना है, हमेशा इस सेटिंग को अपने फ़ोन में चालू करके रखना है। इससे दोस्तों आपके फ़ोन की जो वॉइस क्वालिटी है उससे आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है, आपको वॉइस की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा सुनाई देता है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है मिक्स कॉल यूजिंग वाईफाई, तो इसे भी आपको ऑन कर देना है। इससे आप ऑन कर देंगे तो आप जो है वाईफाई के थ्रू किसी को भी कॉल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो ये सेटिंग दोस्तों आपको करना है। अब दोस्तों सबसे मेन जो सेटिंग है यहाँ पर वो मैं आपको बता देता हूँ, उसके लिए उसका नाम है एक्सेस पॉइंट नेम्स। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों जो एक्सेस पॉइंट नेम होता है वो आपके बाय डिफ़ॉल्ट सिम के थ्रू दिया जाता है, जिससे आपको कुछ चेंजेस करना है जिससे आपका जो इंटरनेट है वो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो सकता है। सो अगर आप इसे चेंज नहीं मतलब नहीं करते हैं तो आपका जो इंटरनेट है ना दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा स्लो चलेगा। सो यहाँ पर आपको क्या करना है, ए पी एन के सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स को चेंजेस करना है। सो यहाँ पर दोस्तों ये जो नेम है ना इसे आपको jio फाइव जी लिख देना है, जो भी आपका नाम है उसे आपको डिलीट कर देना है और इससे आपको jio फाइव जी लिख देना है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, और आपको इसे ओके कर देना है। और जो ए पी एन है इसे आपको jio नेट पे ही रहने देना है, बाय डिफ़ॉल्ट जो है उसे ही आपको रहने देना है। उसके बाद नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो मेन और सेटिंग करनी चेंज चेंजेस करनी है। यहाँ पर आपको एम सी सी देखने को मिलता है, इसे आपको फोर जीरो फाइव पे पे सेट करके रखना है। और एक एम एन सी देखने को मिलता है, इसे आपको चेंज करके फाइव सेवन वन के ऊपर सेट करके ओके कर देना है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको ए पी एन प्रोटोकॉल देखने को मिलता है, इसे I P V four और I P V six के ऊपर सेट करके रखना है। और A P N roaming protocol को भी आई आपको I P V four और I P V six के ऊपर सेट करके रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों आपका इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। अगर इतना सेटिंग करने के बाद भी आपके जो इंटरनेट है उसमें स्पीड आपको दिखाई नहीं मिलती है, मतलब स्पीड देखने को नहीं मिलती है, सो आप एक एप्लीकेशन का डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक आपको इसके नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन उन लोगों के लिए होने वाली है जिनके फ़ोन में ये सेटिंग काम नहीं करती है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है इसका मेन इंटरफेस आपके सामने खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक डिस्कनेक्ट का बटन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है वो कनेक्टिंग होना शुरू हो जाएगी आपके फ़ोन पर। यहाँ पे आप देख देख सकते हैं, यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा इसे कनेक्ट होने में, तो आप थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर सकते हैं, आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और ये जो एप्लीकेशन है आपके फ़ोन पर एक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों जैसे ही ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन पर कनेक्ट हो जाएगा तो आपके नोटिफिकेशन पैनल में यहाँ पर आपको दिखाई देगा Your internet is private. और ये सेटिंग करने के बाद आपका जो इंटरनेट है वो काफ़ी ज़्यादा पहले से फास्ट हो जाएगा, फाइव जी की स्पीड से चलने लगेगा। दोस्तों ये सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन का इंटरनेट स्पीड बढ़ा है या फिर नहीं बढ़ा है, नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए। तब तक के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.